नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KaivalyaAcademy पर। दोस्तों, ये हमारा हिंदी का लेक्चर सीरीज चल रहा है, जिसमें अभी तक हमने जो है पांच लेक्चर डिस्कस कर लिए हैं। ये हमारा इस सीरीज का छठवां लेक्चर है या फिर सिक्स्थ लेक्चर है, ठीक है। अब तक हमने लगभग 183 क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया है। आज हम इसके आगे से डिस्कस करना शुरू करेंगे। अभी हमारा इसमें टॉपिक चल रहा है विलोम शब्द को लेकर के, ठीक। हम टोटल जो है कर क्या रहे हैं, घटना चक्र की जो 2020 की RO/ARO के लिए बुक आई हुई है, सामान्य अध्ययन हिंदी पूर्वावलोकन की जो बुक आई है, इसको पूरी तरीके से डिस्कस कर डाल रहे हैं। तो चलिए फिलहाल शुरू करते हैं। हाँ, इसके पहले आपने बात कर ली थी द्वंद्व शब्द के विलोम के बारे में और इसका विलोम था निर्द्वंद्व, ठीक। चलिए आज बात करते हैं प्रत्यक्ष के विलोम से शुरुआत करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन और इस सीरीज का क्वेश्चन नंबर 185। यहाँ पूछा जा रहा है प्रत्यक्ष शब्द का विलोम क्या है। ऑप्शन है अपरोक्ष, बी परोक्ष, सी सुंदर और डी प्रत्यय। तो बताइए पर, प्रत्यक्ष शब्द का विलोम क्या होगा। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष होता है। चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। एक्सप्लेनेशन इस प्रकार से है कि प्रत्यक्ष का विलोम परोक्ष है, इसका विलोम अप्रत्यक्ष भी हो सकता है, जबकि अपरोक्ष शब्द प्रत्यक्ष का समानार्थी प्रत्यक्ष का समानार्थी है। सुंदर का विलोम कुरूप एवं प्रत्यय का विलोम उपसर्ग या वीर प्रत्यय होगा, ठीक। फिर से बताता हूँ आपको। तो देखिए यहाँ पे प्रत्यक्ष शब्द के दो विलोम बनाए बताए गए हैं, एक तो परोक्ष और दूसरा बताया गया है अप्रत्यक्ष, ठीक। और इसके अलावा पर प्रत्यक्ष शब्द का एक समानार्थी शब्द अपरोक्ष भी होता है, ये बता ये भी इस व्याख्या में बताया गया है। फिर बात करते हैं जो नेक्स्ट ऑप्शन ये सुंदर दिया हुआ है, तो इसके विलोम को भी इन्होंने बताया है। तो सुंदर का विलोम कुरूप होता है और जो ऑप्शन डी प्रत्यय है इसका विलोम बताया गया है उपसर्ग को, या उपसर्ग प्रत्यय का दो विलोम इन्होंने बताया है, एक तो उपसर्ग और दूसरा वी प्रत्यय, ठीक है मित्रों। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 186 के बारे में। यहाँ आविर्भाव शब्द का विलोम पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है अनाविर्भाव, बी है विभाव, सी है आविर्भाव और डी है तिरोभाव। बताना है हमको, जल्दी से बताइए आप लोग। देखिए इसमें सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि आविर्भाव का विलोम तिरोभाव होता है। चलिए बात कर लेते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। तो एक्सप्लेनेशन वैसा कुछ खास दिया नहीं हुआ, इसमें स्पष्ट रूप से बस इतना बता दिया गया कि आविर्भाव का विलोम तिरोभाव होता है, ठीक है। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यह है हमारा क्वेश्चन नंबर 187। यहाँ पूछा जा रहा है आध्यात्मिक का विलोम है, ए सांसारिक, बी वैदिक, सी सामाजिक, डी धार्मिक। तो बताइए आप लोग फटाक से।
देखिए, आध्यात्मिक शब्द का सही विलोम ए सांसारिक होता है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में, क्या दिया है देखते हैं। तो यहाँ भी ऐसा कुछ खास नहीं दिया हुआ है। यहाँ बताया गया है आध्यात्मिक शब्द के दो विलोमों के बारे में बताया गया है, एक तो सांसारिक और दूसरा भौतिक। ठीक, तो यानी कि आध्यात्मिक शब्द का अगर विलोम पूछा जाए वहाँ हम भौतिक या सांसारिक, इन दोनों से जो ऑप्शन दिखेगा उसे टिक कर सकते हैं, वह सही आंसर होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। यह है क्वेश्चन नंबर 188। यहाँ समष्टि का विलोमार्थी पूछा जा रहा है या विलोम शब्द पूछा जा रहा है, बताना है हमको। ऑप्शन है विशिष्ट, बी व्यष्टि, सी अशिष्ट या फिर डी अपुष्टि। तो बताइए आध्यात्मिक शब्द का सही विलोम क्या होगा, सॉरी समष्टि का सही विलोम क्या होगा। ठीक है, समष्टि का सही विलोम व्यष्टि होता है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। यहाँ बताया जा रहा है कि समष्टि का विलोमार्थी शब्द व्यष्टि है, विशिष्ट का विलोम सामान्य या साधारण होता है तथा अशिष्ट का विलोम शिष्ट होगा। इसी प्रकार से अपुष्टि का विलोम पुष्टि होगा। ठीक, यहाँ कई शब्दों के विलोमों के बारे में बताया गया है जिन्हें मैं आपको फिर से बारी बारी से बताता हूँ। देखिए, समष्टि का विलोम व्यष्टि होता है, विशिष्ट का विलोम सामान्य या साधारण होगा और इसी प्रकार से अशिष्ट का विलोम शिष्ट होता है और अपुष्टि का विलोम पुष्टि होता है। ठीक, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। हाँ, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 189। यहाँ पर व्यष्टि का विपरीतार्थक शब्द या फिर विलोम पूछा जा रहा है। ऑप्शन है ए समास, बी समवेत, सी समष्टि और डी समस्त। तो बताइए व्यष्टि शब्द का सही विलोम शब्द क्या होगा। बिल्कुल ठीक, अभी अभी हमने जस्ट देखा है समष्टि का विलोम विष्टि होता है, व्यष्टि होता है, तो व्यष्टि का विलोम समष्टि होगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में या फिर इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। ठीक, व्यष्टि का विपरीतार्थक शब्द समष्टि है और समास व्यास का तथा समस्त असमस्त का विपरीतार्थक शब्द है। तो यहाँ पर कई शब्दों के विलोम शब्दों को बताया गया है जिसे हम डिस्कस करते हैं। व्यष्टि का विपरीतार्थक समष्टि होता है, समास का विलोम व्यास होता है, समस्त का विलोम असमस्त होता है। ठीक, चलिए अब चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। यह है क्वेश्चन नंबर 190। यहाँ संन्यास शब्द का विलोम पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है गृहस्थ, बी है गार्हस्थ्य, सी है त्यागी और डी है आदि मानव। तो बताइए आप लोग संन्यास शब्द का सही विलोम क्या होगा। देखिए, संन्यास शब्द का सही विलोम होता है गार्हस्थ्य। ठीक, चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। यहाँ पूछा जा रहा है संन्यास, यहाँ बताया जा रहा है कि संन्यास का विलोम गार्हस्थ है, सन्यासी का विलोम गृहस्थ होता है। ठीक, यहाँ आप लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे गृहस्थ को लेकर के, तो यह जो है सन्यासी शब्द का विलोम होता है और भोगी का विलोम त्यागी होता है। ठीक, चलिए बात करते हैं, फिर से बताया जाता है आपको। देखिए, सन्यासी, संन्यास का विलोम गार्हस्थ्य होता है, सन्यासी का विलोम गृहस्थ होता है और भोगी का विलोम त्यागी होता है। ठीक, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। यह है क्वेश्चन नंबर 191। यहाँ पूछा जा रहा है अपव्यय शब्द का विलोम। ऑप्शन है ए अल्पव्यय, बी मितव्यय, सी अव्यय, सी अव्यय या फिर डी व्यय। बताइए फटाक से। चलिए, अपव्यय का सही विलोम होता है मितव्यय। चलिए बात करते हैं एक्सप्लेनेशन के बारे में। एक्सप्लेनेशन कुछ खास है नहीं, यहाँ सीधे सीधे स्पष्ट रूप से बता दिया गया है कि अपव्यय का सही विलोम मितव्यय होता है। तो फिर चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। यह है क्वेश्चन नंबर 192। यहाँ अल्पज्ञ का विलोम शब्द पूछा गया है। ऑप्शन इस प्रकार से है, ए विज्ञ, बी विशेषज्ञ, सी बहुयज्ञ या फिर डी अज्ञ। तो बताइए अल्पज्ञ शब्द का सही विलोम क्या होगा। देखिए इसमें सही विकल्प है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अल्पज्ञ का विलोम होता है बहुज्ञ। ठीक, चलिए देखते हैं इसके एक्सप्लेनेशन को। तो यहाँ बताया जा रहा है कि अल्पज्ञ का विलोम बहुज्ञ है और विज्ञ अज्ञ का विलोम है, जबकि विशेषज्ञ इसके लिए उपयुक्त नहीं है। फिर से बात करते हैं तो अल्पज्ञ का विलोम बहुज्ञ होता है और विज्ञ अज्ञ का विलोम होता है। इसके एक्सप्लेनेशन में दो शब्दों के विलोम के बारे में बताया गया है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। यहाँ पूछा जा रहा है उत्कृष्ट शब्द का विलोम। ऑप्शन है ए सर्वश्रेष्ठ, बी निकृष्ट, सी उत्कीर्ण या फिर डी विकीर्ण। तो बताइए आप लोग उत्कृष्ट शब्द का सही विलोम क्या होगा। देखिए उत्कृष्ट शब्द का सही विलोम होता है निकृष्ट, यानी कि ऑप्शन बी। आइए एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। इसके एक्सप्लेनेशन में भी स्पष्ट रूप से यही बता दिया गया है कि उत्कृष्ट का विलोम निकृष्ट होता है। ठीक है, चलिए बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। यह है क्वेश्चन नंबर 194। यहाँ उद्धत शब्द का विलोम पूछा जा रहा है और ऑप्शन है दिया गया है ए उद्धृत, बी तैयार, सी विनत या फिर डी पृथक। तो बताइए आप लोग उद्धत शब्द का सही विलोम क्या होगा। देखिए उद्धत शब्द का सही विलोम विनत होता है। चलिए बात करते हैं एक्सप्लेनेशन के बारे में। यहाँ बताया जा रहा है कि उद्धत का विलोम विनत है, पृथक का विलोम संलग्न है। ठीक, तो चूंकि यहाँ दो विलोम दिया हुआ है इसलिए हम फिर से बात करेंगे। उद्धत का विनत विलोम होता है और पृथक का विलोम संलग्न होता है। जहाँ भी कई सारे विलोम बताए गए होंगे उसमें हम रिपीट करते हुए बात करेंगे उनके बारे में ज़रूर से। और नेक्स्ट क्वेश्चन भी यही है, यहाँ पर भी उद्धत शब्द का ही विलोम पूछा जा रहा है। देखिए ये एक चीज़ बताता हूँ आपको, ये देखिए ये अलग-अलग पीसीएस की परीक्षाओं में आए हुए हैं। यह छत्तीसगढ़ पीसीएस की परीक्षा 2013 का प्रश्न है और यह यूपी पीसीएस मेंस 2007 और 13 का प्रश्न है। चलिए ऑप्शंस देखते हैं। तो यहाँ ए विनय है, बी अवनति है, सी उदार अनुदार है, डी विनीत, डी विनीत है और ई विनम्र है। आपको बताना है उद्धत शब्द का सही विलोम क्या होगा। देखिए ऑप्शंस कितने अलग-अलग हैं।
तो चलिए इसका सही ऑप्शन जो है विनीत या विनम्र दोनों ही हो सकता है। आइए देखते हैं एक्सप्लेनेशन के बारे में। तो देखिए यहाँ बताया गया है कि उद्यत उद्धत का विलोम जो है विनीत एवं विनर्म विनम्र दोनों होगा, अवनति उन्नति का विलोम होगा और अनुदार उदार का विलोम होता है। फिर से बात करते हैं तो उद्धत के हमको लगातार तीन विलोम देखने को मिल गए। ऊपर वाले विकल्प में हमने देखा तो उद्धत का विलोम विनत था, नीचे वाले प्रश्न में आते हैं तो उद्धत का विलोम विनीत और विनम्र, यानी कि इस प्रकार से हम उद्धत के तीन विलोमों को देख लेते हैं। ठीक, तो उद्धत के हमारे तीन विलोम तैयार हो गए यहीं से। अब अवनति का विलोम यहाँ उन्नति को बताया गया है और अनुदार का विलोम उदार बताया गया है। ठीक है, इसी प्रकार से हम चर्चा करते रहेंगे जो पिछले प्रश्न हमारे चले जा रहे हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 196। यहाँ कृषि का विलोम पूछा जाए, कृषि का विलोम पूछा जा रहा है, ठीक, कृषि का नहीं। ए है मजबूत, बी पहलवान, सी पुष्ट या फिर डी कमजोर। तो बताइए कृषि शब्द का सही विलोम क्या होगा। चलिए देखिए यहाँ पे कृषि शब्द का सही विलोम ऑप्शन सी यानी कि पुष्ट होता है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। तो सबसे पहले कृषि का अर्थ जानते हैं क्या होता है। देखिए कृषि का अर्थ जो है क्षीणकाय होता है, अतः इसका उचित विलोम पुष्ट होगा। ठीक, मजबूत का मजबूत कमजोर का विलोम होता है, शेष सही नहीं है। तो इस प्रकार से दो विलोम बताया गया है, कृषि के विलोम को बताया गया है, कृषि का विलोम यहाँ पुष्ट बताया गया है और मजबूत का विलोम कमजोर बताया गया है। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। यह है क्वेश्चन नंबर 197। यहाँ पूछा जा रहा है ग्रामीण शब्द का विलोम बताना है हमको। ऑप्शन इस प्रकार से हैं, ए देहाती, बी शहरी, सी गवार या फिर डी बुद्धिमान। तो बताइए ग्रामीण शब्द का सही या उचित विलोम क्या होगा। चलिए देखिए यहाँ पे ग्रामीण शब्द का सही विलोम शहरी होता है। ठीक, चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। तो यहाँ बताया गया है कि ग्रामीण का विलोम शहरी है, इसका विलोम नागर भी हो सकता है। बुद्धिमान मूर्ख का विलोम है और जबकि देहाती ग्रामीण का ही समानार्थी शब्द है। कई बार हम लोग ग्रामीण लोगों को देहाती भी बोल देते हैं, यह अपमानपूर्वक बोला जाता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे विलोम के बारे में फिलहाल बात करते हैं। तो देखिए ग्रामीण का जहाँ पे दो विलोम बताया गया है, एक तो शहरी और दूसरा विलोम नागर बताया गया है। ठीक, और नेक्स्ट शब्द यहाँ पे बुद्धिमान शब्द के विलोम को बताया गया है मूर्ख को। ठीक है, और ग्रामीण और देहाती को एक दूसरे का समानार्थी बताया गया है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न क्वेश्चन नंबर 198 के बारे में। यहाँ पर तटस्थ शब्द का विलोम पूछा जा रहा है। ऑप्शन है ए आसक्त, बी गौड़, सी समष्टि और डी निशक्त। तो बताइए तटस्थ शब्द का सही विलोम क्या होगा।
देखिए तटस्थ शब्द का सही विलोम होता है आसक्त। ठीक, चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। यह इधर दिया हुआ है, तो यहाँ बताया जा रहा है एक्सप्लेनेशन में कि तटस्थ का विलोम आसक्त है, इसका विलोम संलिप्त एवं अतटस्थ भी हो सकता है, जबकि गौण मुख्य का तथा समष्टि व्यष्टि का विलोम है। ठीक है, देखिए रिपीट ये खुद करवाते जा रहे हैं, इतनी अच्छी बुक है ये। चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पर तटस्थ शब्द के दो विलोम बताए गए हैं। तटस्थ का विलोम आसक्त और संलिप्त बताया गया है और साथ ही साथ अप अतटस्थ भी बताया गया, यानी कि तटस्थ के हमको यहाँ पे कितने विलोम मिलते हैं, तीन। एक तो आत आसक्त, संलिप्त और अतटस्थ, यह तीनों ही तटस्थ शब्द के विलोम हैं। इसके अलावा गौण शब्द जो है यह मुख्य का विलोम होता है और समष्टि जो है यह व्यष्टि का विलोम होता है। अभी अभी हम लगातार ऊपर देखते आए हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 199 के बारे में। यहाँ पर दृष्ट का विलोम पूछा जा रहा है। ऑप्शन है ए विशेष, बी विनम्र, सी विकृष्ट, डी और डी उत्कृष्ट। तो बताइए जल्दी से दृष्ट का सही विलोम क्या होगा। देखिए दृष्ट शब्द का सही विलोम होता है विनम्र, ये यानी कि ऑप्शन बी। आइए इसके एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। तो यहाँ बताया जा रहा है कि दृष्ट का विलोम विनम्र है, उत्कृष्ट निकृष्ट का तथा विशेष साधारण का विलोम होता है। ठीक है, फिर से बात कर लेते हैं क्योंकि कई शब्द एक साथ आ गए हैं और उनके विलोम। तो यहाँ बताया जा रहा है दृष्ट का विलोम विनम्र, उत्कृष्ट का विलोम निकृष्ट और विशेष का विलोम साधारण बताया गया है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। यह है हमारा क्वेश्चन नंबर 200, यानी कि दो, दो, दोहरा शतक हम लोग अब तक लगा चुके हैं। चलिए भाव शब्द का यहाँ विलोम पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए है अभाव, बी है विभाव, सी है भावहीन और डी है अनुभाव। तो बताइए आप लोग भाव शब्द का सही विलोम क्या होगा। देखिए इसका सही विलोम है भाव का अभाव। ठीक, इधर उधर परेशान मत होया करिए, शब्दों के जाल में मत फंसिए। खैर व्याख्या को देखते हैं इसकी। तो भाव का विलोम यहाँ अभाव है, अभाव का अर्थ कमी होता है, भावहीन भावयुक्त का विलोम है, शेष विकल्प इस संदर्भ में सही नहीं। तो चूंकि यहाँ पे दो विलोमों को बताया गया तो हम फिर से देखेंगे। भाव का विलोम अभाव होता है और भावहीन का विलोम भावयुक्त होता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न के बारे में। यहाँ अतिवृष्टि का विलोम पूछा गया, यह हमारा क्वेश्चन नंबर 201। ऑप्शन है ए अल्पवृष्टि, बी लघुवृष्टि, सी अनावृष्टि और डी न्यून वृष्टि। तो बताइए आप लोग अतिवृष्टि का सही विलोम क्या होगा।
तो देखिए अतिवृष्टि का सही विलोम होता है अनावृष्टि, यानी कि ऑप्शन सी इसमें सही है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो एक्सप्लेनेशन कुछ खास नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे सीधे सीधे अतिवृष्टि का विलोम अनावृष्टि को बता दिया गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 202 के बारे में। यह हमसे पूछ रहे हैं अवनी शब्द का विलोम। ऑप्शन इन्होंने दिया है ए धरा, बी अंबर, सी अग्नि और डी तरड़ी। तो बताइए आप लोग अवनी शब्द का सही विलोम क्या होगा। तो देखिए अवनी शब्द का सही विलोम ऑप्शन बी यानी कि अंबर होता है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। यहाँ पे दिया है अवनी का विलोम अंबर है, धरा अवनी का समानार्थी है, जबकि तरड़ी नदी का पर्यायवाची है और अग्नि का अर्थ आग होता है। यहाँ कई शब्दों के बारे में अलग-अलग बताया गया है इन चारों विकल्पों के बारे में। तो हम लोग विलोम पे कंसंट्रेट कर रहे हैं पूरा पूरा। तो बात करते हैं विलोम की। यहाँ अवनी का विलोम अंबर को बताया गया है, ठीक। आगे इन्होंने धारा और अवनी जो है यह जो सब दोनों शब्द, यह धारा और अवनी यह एक दूसरे के समानार्थी हैं। अग्नि का अर्थ आग होता है और तरड़ी जो है यह नदी का पर्यायवाची होता है, ठीक है। इस प्रकार से हमने सारे प्रश्नों को देख लिया है या विकल्पों को। नेक्स्ट आलोक का विलोम पूछा जा रहा है और ऑप्शन ए है प्रकाश, बी है ईशान और आगे नेक्स्ट है, दो ऑप्शन इसमें नहीं है तो मैं मैं आपको बता देता हूँ। नेक्स्ट है तिमिर, ऑप्शन सी है इसका, एक सेकंड पेन ले लूँ। ऑप्शन सी है तिमिर और ऑप्शन डी है शिशिर। तो बताइए आप लोग आलोक का सही विलोम क्या होगा, प्रकाश, ईशान, तिमिर या फिर शिशिर। तो देखिए इसमें सही विकल्प है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि आलोक का सही विलोम तिमिर होता है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। यहाँ बताया जा रहा है कि आलोक का विलोम तिमिर है, जबकि प्रकाश का विलोम अंधकार। शिशिर एक ऋतु का नाम है, जबकि ईशान दिशा का सूचक होता है, ठीक। तो विलोमों की बात करते हैं हम लोग। आलोक का विलोम तिमिर बताया गया है यहाँ पे और प्रकाश का विलोम अंधकार बताया गया है। शिशिर जो है ऋतु होती है, यानी कि एक मौसम का नाम शिशिर है, और जबकि ईशान जो है यह दिशा का सूचक है, यानी कि ईशान दिशा के बारे में बताया जाता है। चलिए बात करते हैं next question, question number 204 के बारे में। यहाँ उदयाचल का विलोम पूछा जा रहा है और ऑप्शन है ए अस्ताचल, बी सूर्यास्त, सी उदयास्त और डी गोधूली बेला। तो बताइए आप लोग उदयाचल का सही विलोम क्या होगा।
देखिए इसमें सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यानी कि उदयाचल का सही विलोम होता है अस्ताचल। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। यहाँ सीधे सीधे बता दिया गया है कि उदयाचल का विलोम अस्ताचल होता है, जबकि शेष विकल्प सही इस संदर्भ में सही नहीं है और कुछ खास नहीं बताया गया इसकी व्याख्या में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 205। यहाँ पर उत्तरायण का विलोम पूछा जा रहा है और ऑप्शन है ए पौरायण, बी पुरातन, सी दक्षिणायन और डी नारायण। तो बताइए आप लोग उत्तरायण का सही विलोम क्या होगा? बिल्कुल ठीक, देखिए उत्तरायण उत्तर दिशा की बात हो रही है तो दक्षिणायन दक्षिण दिशा, यानी कि उत्तर का विलोम दक्षिण, उत्तर दिशा का, उत्तरायण का विलोम दक्षिणायन, ठीक है। चलिए एक्सप्लेनेशन देखते हैं। तो यहाँ पे बताया गया है कि उत्तरायण का विलोम दक्षिणायन है, जबकि पुरातन नूतन का विलोम है और शेष विकल्प इससे साम्य नहीं रखते हैं। यानी कि दो विलोम बताए गए यहाँ पे, उत्तरायण का विलोम दक्षिणायन को बताया गया है और पुरातन का विलोम नूतन को बताया गया है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 206 के बारे में। यहाँ पर ग्राह्य शब्द का विलोम पूछा जा रहा है और विकल्प इस प्रकार से हैं, ए ग्रहण, बी त्याज्य, सी त्याग और डी ग्रहित। तो बताइए आप लोग ग्राह्य शब्द का सही विलोम क्या होगा? देखिए इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ग्राह्य का सही विलोम त्याज्य होता है। आइए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। यहाँ पर बताया गया है कि ग्राह्य का विलोम त्याज्य है, जबकि ग्रहण अर्पण का विलोम है और अन्य विकल्प इस संदर्भ में सही नहीं है। यानी कि यहाँ पे दो विलोम बताया गया है, पहला ग्राह्य का विलोम त्याज्य और दूसरा ग्रहण का विलोम अर्पण को बताया गया है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 207 के बारे में। इस यहाँ पर गुरु का विलोम पूछा जा रहा है और ऑप्शन है ए लघु, बी महान, सी दिगंबर और डी ईश्वर। तो बताइए आप लोग। देखिए गुरु का विलोम जो है यह लघु होता है। लगातार जो लोग देखते आ रहे हैं वो देख, दे, शुरू से लेक्चर वन से लेकर के जो लोग अभी तक कंटिन्यू किए हुए हैं उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि सारे क्वेश्चन जो लगातार रिपीट ही हो रहे हैं, लगातार यह क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। आपको करना क्या है, आपको सभी लेक्चर्स को बारी-बारी से देखना है और पूरे ध्यान से सुनना है क्या-क्या शब्द बोले जा रहे हैं। और एक शिकायत और एक बात करनी थी आपसे कि यह थी कि आप लोग आ रहे हैं तो आप लोग वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि हर बार जो है वीडियो को कहीं ना कहीं पब्लिश किया जाए तब आप वहाँ से देखें और उसके बाद वीडियो को देखें। आप आइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। चलिए ना ही सब्सक्राइब कीजिए लेकिन बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो आए तो उसे आप लोग देखें।
यह इसलिए बताया जा रहा है कि ऐसा ना हो कि आप हिंदी को लास्ट के लिए छोड़ दें और लास्ट में हिंदी जो है सिलेक्शन लेने में लास्ट कर दे, ऐसा वैसे हो ना, लेकिन लापरवाही करने का परिणाम कुछ भी हो सकता है, या आपको और हमको दोनों लोगों को ही अच्छे से पता है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। तो गुरु शब्द का विलोम लघु है और इनका विलोम शिष्य भी हो सकता है। महान तुच्छ का विलोम है और शेष विकल्प इस संदर्भ में सत्य नहीं है। चलिए फिर से देख लेते हैं। तो यहाँ बताया गया गुरु के विलोम, गुरु का विलोम लघु और शिष्य, यानी कि यहाँ गुरु के दो विलोम बताए गए हैं, एक तो लघु और दूसरा शिष्य। महान का विलोम तुच्छ होता है। ठीक, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन यही नीचे है क्या भाई? नहीं, क्वेश्चन तो नहीं है। अच्छा, ये ऊपर वाला थोड़ा कट गया है ना। तो यहाँ पर जो है पूछा जा रहा है आवर्तक शब्द का विलोम। क्या पूछा जा रहा है यहाँ पे? यहाँ पर आवर्तक शब्द का विलोम पूछा जा रहा है। ठीक, यह पेज थोड़ा सा ऊपर से कट गया है। तो बताइए आप लोग आवर्तक शब्द का सही विलोम क्या होगा? ऑप्शन ए विवर्तक, बी समर्थक, सी समावर्तक और डी अग्रिम। देखिए आवर्तक शब्द का सही विलोम विवर्तक होता है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। तो यहाँ बताया जा रहा है कि आवर्तक का विलोम विवर्तक है, इसका विलोम अनावर्तक भी हो सकता है, विरोधी का विलोम समर्थक होता है। तो आवर्तक यहाँ पर दो विलोम बताए गए हैं, एक तो विवर्तक और दूसरा अनावर्तक। ठीक, यानी कि आवर्तक के कितने विलोम हैं? दो, अनावर्तक और विवर्तक, और विरोधी का विलोम समर्थक होता है। ठीक, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 209 के बारे में। तो यहाँ पर स्वार्थ का विलोम बताया पूछा जा रहा है और ऑप्शन है ए हितार्थ, बी परमार्थ, सी साथ और डी अपमान। फटाक से बताइए आप, तो आप लोगों ने आंसर देख ही लिया। ठीक है, स्वार्थ का सही आंसर परमार्थ है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। यहाँ पूछा बताया जा रहा है कि स्वार्थ का विलोम परमार्थ होता है, जबकि हितार्थ दूसरे, जबकि हितार्थ दूसरे अर्थ को प्रकट करता है। अपमान तथा साथ उत्तर के सही विकल्प के रूप में। कुल मिलाकर यहाँ पर यह है, एक विलोम का अर्थ, एक शब्द के विलोम को बताया गया, वह है स्वार्थ का विलोम परमार्थ, बाकी और कुछ नहीं। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। यह है क्वेश्चन नंबर 210 या फिर 210। यहाँ पर निंद शब्द का विलोम पूछा जा रहा है और ऑप्शन इस प्रकार से दिया हुआ है। ए है स्किंध, बी वंध, सी वाद्य या फिर डी स्तुति। तो बताइए आप लोग निंद शब्द का, निंद शब्द का सही वो क्या होगा विलोम।
कौन सा विकल्प इसमें सही है? तो देखिए निंद शब्द का सही विलोम वंध होता है। ठीक, चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। तो यहाँ निंद शब्द का विलोम वंध है, जबकि स्तुति निंदा का विलोम है। शेष अन्य विकल्प इस संदर्भ में उचित नहीं। तो कुल मिलाकर यहाँ दो शब्दों का विलोम बताया गया, निंद का विलोम वंध को बताया गया है और स्तुति का विलोम निंदा को बताया गया है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 201 के बारे में। यहाँ अर्वाचीन का विलोम पूछा गया है। ऑप्शन ए इस प्रकार से है, ए समीचीन, बी प्राचीन, सी वर्तमान और डी नवयुग। तो बताइए आप लोग जल्दी से अर्वाचीन का सही विलोम क्या होगा। तो ठीक है, अर्वाचीन का सही विलोम प्राचीन होता है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। तो एक्सप्लेनेशन स्पष्ट रूप से बस दे दिया है इन्होंने, अर्वाचीन का विलोम प्राचीन। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 212 के बारे में। यहाँ पूछा जा रहा है पोषक का विलोम या पोषक का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द होगा। ए है चूषण, बी है अनपोषक, सी है शोषक और डी है क्षीणकारी। तो बताइए पोषक शब्द का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द क्या होगा। ठीक है, शोषक शब्द का, शोषक शब्द, पोषक शब्द का सही विपरीतार्थक शब्द शोषक होता है। चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन के बारे में। तो यह जो है स्पष्ट रूप से इन्होंने यहाँ बस बता दिया है कि पोषक का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द शोषक होता है और इसका अन्य विपरीतार्थक शब्द पोषित भी हो सकता है। यानी कि यहाँ पोषक शब्द के कितने विलोम बताए गए हैं, तो दो। कौन कौन से? एक तो शोषक और दूसरा पोषित। फिर से बताऊं तो पोषक शब्द के दो विलोम शोषक और पोषित होते हैं। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। यह है क्वेश्चन नंबर 213। यहाँ पर भी शोषक शब्द के विलोम को ही पूछा जा रहा है। देखिए रिपीटेशन देखिए क्वेश्चन का। यह 2016 की निरस्त परीक्षा जो अभी हुई होने वाली है उसमें पूछा गया था और यह जो है यूपी पीसीएस मेंस के 2005 में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, इसीलिए यह पुस्तक काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। और फिलहाल इस चीज़ पे ज़रूर आप लोग ध्यान दीजिए कि आप लोग आइए वीडियो देख रहे हैं, आपको इससे बेनिफिट भी हो रहा है, तो जाते जाते वीडियो देखते देखते आपको जो है एक बटन दबाना है, वह है सब्सक्राइब का, और साथ ही साथ यह बेल के निशान को दबा देना है। कुछ खास नहीं करना, ना ही आपकी जेब से कुछ लग रहा है। ठीक है, यह मुझे थोड़ा सा मोटिवेट करेगा कि हाँ भाई मेरे चैनल को इतने लोगों ने सब्सक्राइब किया है तो मेरी जिम्मेदारी और थोड़ी सी बढ़ गई है अब चैनल के प्रति। और दूसरा चीज़, इस बेल आइकन की बात इसलिए कर रहा हूँ कि इसको दबाने से जैसे ही मैं कोई नई वीडियो डालूंगा, जैसे कि हम लोग घटना चक्र की सीरीज चला रहे हैं पूरी की पूरी, फिलहाल दो लेक, दो सीरीज, दो, दो बुक चल रही है, एक हिंदी की और एक ज्योग्राफी की चल रही है। नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे हिस्ट्री और इकोलॉजी, और लगभग सारे सब्जेक्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे धीरे धीरे क्रमवार से। ठीक है, दो दो पेपर हम एक साथ चला रहे हैं।
तो जब आप यह बेल आइकन दबाएंगे तो जैसे ही नई वीडियो अपलोड की जाए, क्योंकि इस चैनल पे जो है सुबह शाम दो टाइम वीडियो अपलोड की जा रही लगातार, और कभी-कभी यह दोपहर में भी अपलोड की जाती है, क्योंकि जो ज्योग्राफी का लेक्चर है वो काफ़ी बड़ा वो सीरीज़ है पूरी पूरी। अगर उसको बारी बारी से दो दो चार चार पेज करके डिस्कस किया जाए तो वह विद इन टाइम ख़त्म करना लगभग इम्पॉसिबल हो जाएगा, इसीलिए उसे दो पार्ट में डिस्कस किया जा रहा है। तो आप जैसे ही बेल आइकन को नोटिफिकेशन आपके पास आएगी, आप क्या करेंगे, थोड़ी देर बाद उसे, अगर आप बिजी होंगे तो थोड़ी देर बाद समय निकाल करके उस वीडियो को देख सकते हैं, और उसके बाद फिर दोबारा जब वीडियो आएगा तो आप उसे भी देख ले सकते हैं, ये देख लेंगे। एक काम और कर सकते हैं आप कि आप वॉच लेटर में डाल सकते हैं उसे, वीडियो की नोटिफिकेशन आने के बाद आप वीडियो को देखिए, उसे वॉच लेटर में या प्ले लेटर में डाल करके छोड़ देंगे, जिससे कि बाद में भी आपको सहूलियत होगी। और साथ ही साथ जिन मित्रों का पुराना लेक्चर छूट गया है उनके लिए बता दूं कि हमने जो है प्लेलिस्ट ऑलरेडी बना रखी है। आप हमारे चैनल पर जाइए, यूट्यूब में सर्च करिए, उसके बाद हमारे चैनल पर आप जब जाते हैं तो वहाँ पर आप प्लेलिस्ट में देखेंगे ऊपर, तो प्लेलिस्ट में जाने के बाद जो है आप पूरा देख सकते हैं, सारी सीरीज़ें बनी हुई, सबके नाम बने हुए हैं, आप उनमें जाइए और अपने छूटे हुए लेक्चर को कवर कर सकते हैं बड़ी ही आसानी से। चलिए बात करते हैं फिर से, तो इस प्रश्न की बात तो अभी अभी हमने ऊपर की है। यहाँ वही शोषक शब्द का विलोम पूछा जा रहा है, ठीक है, और इसका ऑप्शन हम लोग पोषक ही बताएंगे। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 214 की। यहाँ पर परास्त का विलोम पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए पराजित है, बी विजय, सी दमन और डी शत्रु विनाशक। तो बताइए जल्दी से परास्त का सही विलोम क्या होगा। तो देखिए परास्त शब्द का सही विलोम होता है, एक सेकंड आपको पहले बता देता हूँ। देखिए परास्त शब्द का सही विलोम होता है विजयी, ठीक है। अब जरा सा मुझे टाइम दीजिए। हाँ, दरअसल टाइम ज़्यादा होता जा रहा था और क्वेश्चन मुझे याद नहीं थे कहाँ से शुरुआत हुई थी, इस वजह से जोड़ रहे था मैं, क्योंकि डेली हमारा टारगेट है 30 से 35 प्रश्नों का ही। हालांकि पिछले लेक्चर में कुछ क्वेश्चन नंबर ऑफ क्वेश्चन को बढ़ाया गया है, लेकिन अभी तक आपकी जब वो सीरीज कंप्लीट नहीं हुई, मैं देखा हूँ कई लोगों उसे अभी तक देख नहीं पाए हैं, तो थोड़ा सा हम डिले कर सकते हैं, अभी टाइम तो है फ़िलहाल हमारे पास। तो देखिए यहाँ पे परास्त शब्द का विलोम क्या बताया गया था आपको, विजयी बताया गया था। एक्सप्लेनेशन को देख लेते हैं। तो परास्त का विलोम विजयी है, इसका विलोम विजेता भी हो सकता है, ठीक है। पराजित परास्त का समानार्थी है, जबकि शत्रु विनाशक का अर्थ है शत्रु का नाश करने वाला, ठीक है। फिर से बात करते हैं तो परास्त का विलोम यहाँ पे दो बताया गया, विजयी और विजेता, ठीक है। और जबकि जो दूसरा ऑप्शन पराजित है यह परास्त का ही समानार्थी शब्द है।
और शत्रु विनाशक का अर्थ शत्रुओं का नाश करने वाला होता है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। यह है क्वेश्चन नंबर 215 या क्वेश्चन नंबर 215। यहाँ पर स्वागत का विलोम पूछा जा रहा है। ऑप्शन है ए आगत, बी पुरस्कार, सी दंड और डी तिरस्कार। देखिए स्वागत शब्द का सही विलोम होता है डी तिरस्कार। ठीक है, आइए इसके एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। तो स्वागत अथवा सत्कार का विलोम तिरस्कार है, आगत का अर्थ आने वाला तथा पुरस्कार का विलोम दंड है। चलिए फिर से बताता हूँ आपको। तो स्वागत अथवा सत्कार का विलोम तिरस्कार होता है, ठीक, यानी कि तिरस्कार के दो विलोम स्वागत अथवा सत्कार होते हैं, ठीक है, और पुरस्कार का विलोम दंड होता है, ठीक है। और इसी के साथ यानी कि क्वेश्चन नंबर 215 के साथ हमारा इस सीरीज का यह लेक्चर फिलहाल के लिए लेक्चर 6 जो चल रहा है यह समाप्त हो रहा है। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 216 से अपने नेक्स्ट लेक्चर में, या नेक्स्ट, हाँ नेक्स्ट लेक्चर में ही बात करेंगे। सीरीज तो यही कंटिन्यू रहेगी ना भाई, लेक्चर नंबर 7 में। तो बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। Thank you, thank you very much for discussion.